गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Arrays को कि Arrays क्या होते हैं और क्यों JavaScript में Arrays को इस्तेमाल करना है। Arrays बेसिकली होते हैं कलेक्शन ऑफ सम आइटम्स। आप एक एरे के अंदर बहुत सारे फ्रूट्स के नाम लिख सकते हो, आप एक एरे के अंदर एक से ज़्यादा ऑब्जेक्ट डाल सकते हो, आप एक एरे के अंदर कुछ नंबर्स, कुछ बूलियंस और कुछ ऑब्जेक्ट्स डाल सकते हो। तो बेसिकली कलेक्शन ऑफ आइटम्स होता है जिसको आप एक इंडेक्स से एक्सेस कर सकते हो। ऐसा करने से ये फ़ायदा मिलता है कि हम एक नाम के अंदर बहुत सारी वैल्यूज़ को स्टोर कर सकते हैं। कभी-कभी आप लोग को किसी स्टूडेंट के मार्क्स को स्टोर करना है, मान लो एक से सौ तक आप लोगों ने रोल नंबर दिया हुआ है बच्चों को और आप चाहते हैं कि उनके मार्क्स को आप लोग एक नेम के अंदर स्टोर करें, जैसे कि क्लास वन मार्क्स या क्लास टू मार्क्स नाम का एक वेरिएबल आप बनाना चाहते हैं, उसमें चाहते हैं कि क्लास सेकंड के सारे बच्चों के मार्क्स आ जाएं, तो वो आ सकते हैं Arrays की सहायता से। चलेंगे कंप्यूटर स्क्रीन में, देखेंगे Arrays को किस तरह से इस्तेमाल करना है। Let's get started. So guys, अब हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर फाइव और चैप्टर फाइव है हमारा Arrays, ठीक है। तो मैं सबसे पहले तो पीडीएफ खोल लेता हूँ Arrays की, ताकि आप लोगों को मैं बता सकूँ कि Arrays में क्या है मेरे पास आप लोगों के लिए। और उसी के साथ साथ यहाँ पर हम लोग सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि Arrays हमें क्यों चाहिए और Arrays क्या होते हैं। तो जैसे कि मैंने आप लोगों के लिए नोट्स में लिखा हुआ है, arrays are variables which can hold more than one value. एक से ज़्यादा वैल्यू अगर आप लोग को होल्ड करानी है तो आप एरे का इस्तेमाल करते हैं। सिंटैक्स एकदम सिंपल सा है। अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ let A is equal to और स्क्वायर ब्रैकेट्स लगा देता हूँ। स्क्वायर ब्रैकेट्स का होती हैं आपके एंटर के ऊपर होती हैं, बिना शिफ्ट प्रेस किए दबाओगे तो स्क्वायर ब्रैकेट्स यहाँ पर आ जाएंगी। अब मैं यहाँ पर अगर एक से ज़्यादा वैल्यूज़ डालता हूँ तो ये बन गया एक एरे, ठीक है। क्यों इस्तेमाल करते हैं, क्यों हम एक नाम के अंदर मोर देन वन वैल्यू डालना चाहेंगे? हम इसलिए डालना चाहेंगे क्योंकि कभी-कभी हमारी एक पूरी एंटाइटी सेट ऑफ नंबर्स होती है, जैसे कि मार्क्स अंडरस्कोर क्लास ट्वेल्थ, ठीक है, क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के मार्क्स। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे नाइन एट नाइन एट लगा देता हूँ, ठीक है। सिक्सटीज़ में भी आते हैं नंबर लोगों के, तो यहाँ पर ninety one, eighty two, sixty three, eighty four, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये क्लास ट्वेल्थ के चार बच्चों के मार्क्स हैं, ठीक है। ये पहले बच्चे के मार्क्स, ये roll number let us say roll number zero वाले के मार्क्स, ये रोल नंबर वन वाले के मार्क्स, ये रोल नंबर टू वाले के मार्क्स और ये रोल नंबर थ्री वाले के मार्क्स, ठीक है। तो इस तरह से हम एक से ज़्यादा वैल्यू को एक नाम के अंदर स्टोर कर सकते हैं और यही हमारे पास Arrays होते हैं JavaScript के अंदर। तो यार ये तो सिंटैक्स हो गया। अगर मुझे देखना है कि एरे में क्या है तो मैं क्या कंसोल लॉग कर सकता हूँ एरे को? जी हाँ, बिल्कुल कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा मार्क्स अंडरस्कोर क्लास अंडरस्कोर ट्वेल्व, ठीक है, और मैं इसको रन करूँगा जैसे ही, तो आप लोग यहाँ पर देखना कि ninety one, eighty two, sixty three, sixty four ये यहाँ पर जो है वो प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। तो एक से ज़्यादा वैल्यू को स्टोर करने के लिए हम Arrays का इस्तेमाल करते हैं। क्या हम दूसरे टाइप की वैल्यू भी स्टोर कर सकते हैं क्या एरे के अंदर? जैसे मान लो मैं एक वैल्यू को मान लो नल करना चाहता हूँ, मान लो कोई बच्चे ने एग्जाम नहीं दिया, ठीक है, उसके मार्क्स मैं नल करना चाहता हूँ, क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ? एब्सोल्युटली यस, मैं ऐसा कर सकता हूँ। या क्या मैं फॉल्स डाल सकता हूँ यहाँ पर? एब्सोल्युटली यस, मैं डाल सकता हूँ फॉल्स भी, ठीक है। क्या मैं नॉट गिवन डाल सकता हूँ? नॉट प्रेजेंट, ठीक है, क्या मैं ये डाल सकता हूँ? हाँ डाल सकता हूँ। तो आप एक से ज़्यादा अलग-अलग वैल्यूज़ भी डाल सकते हो, अलग-अलग टाइप्स की वैल्यूज़, ठीक है। तो ये आपके पास Arrays हो गए, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, समझेंगे कि वैल्यूज़ को किस तरह से एक्सेस किया जा सकता है Arrays के अंदर से, ठीक है। तो मान लो मुझे तीसरे बच्चे के मार्क्स चाहिए, तो मैं सिंपली क्या करूँगा, ऑल्ट शिफ्ट बॉटम की दबाकर रेप्लिकेट करूँगा लाइन नंबर टू को, और मैं कुछ इस तरह से ज़ीरो वन टू थ्री लिख सकता हूँ। और जैसे ही मैं ज़ीरो वन टू थ्री लिखूँगा, इनफैक्ट मैं फोर भी कर सकता हूँ क्योंकि यहाँ पे zero one two three four five तक प्रेजेंट है वैल्यूज़। गिनती ज़ीरो से स्टार्ट होती है, इंडेक्स ज़ीरो से स्टार्ट होगी, तो मैं इसको प्रिंट करूँगा तो इंडिविजुअल वैल्यूज़ प्रिंट हो जाएंगी ninety one, eighty two, sixty three, eighty four, false और नॉट प्रेजेंट, ठीक है। और ये इन सारे स्टेटमेंट्स की वजह से हुई है। अगर मैं यहाँ पर छः करूँगा तो क्या होगा, छः करूँगा तो क्या होगा, करके देख लेते हैं यार, पता चल जाएगा क्या होगा। तो जैसे ही मैं एक ऐसी वैल्यू को एक्सेस करने की कोशिश करूँगा जो कि मौजूद ही नहीं है, मुझे अनडिफाइंड देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अनडिफाइंड है, ठीक है। तो मार्क्स क्लास ट्वेल्व सिक्स, यानी कि छठे बच्चा जो कि मौजूद ही नहीं है क्लास में, उसके मार्क्स आप प्रिंट करने की कोशिश करोगे तो आपको अनडिफाइंड देखने को मिलेगा, ठीक है। तो zero one two three four five तक वैल्यूज़ प्रिंट होंगी, अदरवाइज अनडिफाइंड प्रिंट होगा, ठीक है। आई होप कि आप लोग समझ गए इस चीज़ को। अब ये हमने देख लिया कि वैल्यूज़ को कैसे एक्सेस करते हैं, ठीक है। हमने ये भी देख लिया कि गिनती ज़ीरो से स्टार्ट होती है, हमने ये भी देख लिया ये ज़ीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है। एक एरे कितना बड़ा है, उसकी लेंथ कितनी है, ये पता लगाने के लिए हम लोग डॉट लेंथ प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे, तो ये भी करके देख लेते हैं, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं डॉट लेंथ कुछ इस तरह से लिख सकता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं लिखूँगा the length of marks class twelve is, ठीक है, और मैं इस तरह से इसकी लेंथ को यहाँ पर प्रिंट करा सकता हूँ, ठीक है। तो length of marks class twelve is six, ठीक है, यानी छः एलिमेंट्स इसमें। जब लेंथ की बात आती है तो ज़ीरो से गिनती स्टार्ट नहीं होगी, ऐसा मत समझना कि ज़ीरो से गिनती स्टार्ट होगी, zero one two three four five इसकी लेंथ फाइव, नहीं, कितने एलिमेंट्स हैं इसमें, छः है ना, तो छः प्रिंट होगा, ठीक है। डॉट लेंथ वो चीज़ प्रिंट करता है कितने एलिमेंट्स है, गिनती ज़ीरो से स्टार्ट होती है, ठीक है, zero one two three four five six, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये जो लेंथ है ये सिक्स आ गई, ये अनडिफाइंड है, will be undefined because index six does not exist, ठीक है, इंडेक्स सिक्स एग्जिस्ट नहीं करती है इसलिए अनडिफाइंड होगी। तो इस तरह से आप लोग जो है लेंथ को फाइंड आउट कर सकते हैं Arrays की। क्या आप वैल्यूज़ को चेंज कर सकते हो? क्या ऐसा कर सकते हो कि मान लो किसी एक बच्चे ने एडमिशन ले लिया, सिक्स बच्चे ने एडमिशन ले लिया मान लो, ठीक है, तो क्या आप कुछ ऐसा कर सकते हो कि marks class twelfth six is equal to let us say eighty nine marks आए हैं सिक्स बच्चे के, तो अब ये अनडिफाइंड प्रिंट नहीं करेगा क्योंकि अब मैंने यहाँ पर डिफाइन कर दिया है कि सिक्स बच्चे के एटी नाइन मार्क्स है, तो मैंने एक वैल्यू ऐड कर दी अपने एरे में, तो देखो यहाँ पर एटी नाइन आ गया है, ठीक है। और लेंथ क्या हो गई अब एरे की, सात हो गई, क्योंकि मैंने एक वैल्यू और ऐड कर दी अपने एरे के अंदर, ठीक है। तो अगर मैं ये कर दूंगा तो लेंथ सात हो जाएगी और ये यहाँ पर इस तरह से प्रिंट करेगा, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ यार, इसको नीचे ले आता हूँ, ठीक है, ताकि कन्फ्यूजन ना हो। तो मैं इसमें adding a new value to the array यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है। क्या मैं एग्जिस्टिंग वैल्यू को चेंज कर सकता हूँ? मान लो कि जो पहला बच्चा है 91 मार्क्स जिसके आए हैं, ज़्यादातर ऐसे बच्चे वही होते हैं जिनके ज़्यादा मार्क्स आते हैं, आया और बोला कि भाई 91 मार्क्स जो है मेरे नहीं आने चाहिए थे, मैंने तो मेरे तो मार्क्स बढ़ेंगे भाई, 96 होंगे, ठीक है। ये नाइन्टीज़ वाले ही होते हैं सबसे ज़्यादा, ठीक है, मैंने भी बढ़वाए कई बार। अब 96 यहाँ पर लिखेंगे हम जैसे ही ज़ीरो बच्चे के मार्क्स, तो क्या होगा कि adding a new value to the array, changing the value, the value of an array, of an change कर रहे हैं अगर हम वैल्यू किसी भी एरे की, तो यहाँ पर आप लोग देखो कि हम चेंज कर सकते हैं वैल्यू एरे की, लेकिन मैंने प्रिंट नहीं किया अभी तक। तो मैं एक काम करूँगा, जो प्रिंटिंग कर रहा हूँ ना मैं इस एरे की, वो नीचे कर दूंगा, ठीक है। और इसको मैं जैसे ही रन करूँगा, आप लोग देखो यहाँ पर 96, 82, 63, 84, फॉल्स, not present, 89, ठीक है। तो 96 हो गया, देखो पहला वाला एलिमेंट चेंज कर दिया मैंने, ठीक है। तो मैं इस तरह से चेंज कर सकता हूँ एलिमेंट्स को, ठीक है। I hope कि आप लोग को पता चल गया होगा किस तरह से चेंज कर सकते हो आप एलिमेंट्स को एक एरे के, ठीक है। तो इस तरह से चेंज किए जा सकते हैं, ठीक है। नंबर्स now becomes this, मैंने यहाँ पर नंबर्स टू को एट किया, जीरो वन टू, फोर्टी की जगह एट कर दिया। Arrays are mutable, arrays can be changed. Strings are immutable, strings cannot be changed. Arrays are mutable, arrays can be changed. Strings are immutable, strings cannot be changed. दस बार आप लोग भी बोलो ये घर पे बैठ के अपने, ठीक है, और बोलना चीटिंग मत करना, ठीक है। In JavaScript arrays are objects, the type of operator on array returns object, ठीक है। अब एरे कोई ऐसा नहीं है कि प्रिमिटिव टाइप है, नहीं, एरे एक ऑब्जेक्ट ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं टाइप ऑफ एरे प्रिंट करूँ तो क्या प्रिंट होगा, ऑब्जेक्ट प्रिंट होगा। तो यार करके देख लेते हैं टाइप ऑफ, और यहाँ पर ऑब्जेक्ट प्रिंट हो जाएगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, ठीक है। अब क्या होगा कि टाइप ऑफ एन करोगे आप तो भी ऑब्जेक्ट यहाँ पर जो है प्रिंट होगा। Arrays can hold many values under a single name. ये जो है एरे का आप कह लो यूएसपी होता है कि भाई एक नाम के अंडर मल्टीपल वैल्यूज़ आप लोग प्रिंट कर सकते हो। तो अब मैं आप लोग को एक क्विक क्विज देना चाहता हूँ, वो क्विक क्विज ये है कि आप एक एरे के अंदर के सारे एलिमेंट्स को फॉर लूप से प्रिंट करो। फॉर लूप को चलाना, डॉट लेंथ इस्तेमाल करके इतने बार चलाना, for I is equal to zero करके और पूरा चलाना कैसे करते हो आप, ये आपके ऊपर है। मैं चाहता हूँ कि आप लोग अपना आंसर कमेंट सेक्शन में दो मुझे, और Replit के कमेंट सेक्शन में लिखना ही कोड, और मैं वेट करूँगा आप लोग भी कोड का, ठीक है। सो आई होप कि आप लोग को मज़ा आया। अभी तक के वीडियोस में जितनी भी टॉपिक्स डिस्कस हुए हैं वो सब समझ में आए। ये जो फाइल है पीडीएफ फाइल, ये मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आपको मिल जाएगी। इसमें बहुत चीज़ें अभी आने वाली हैं, आप देखो मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ जैसे जैसे नीचे कई चीज़ें इसमें हैं अभी, तो वो सब आने वाली हैं, आने वाले वीडियोस में आपको पता चल जाएंगी। उसी के साथ साथ अगर आपने Playlist एक्सेस नहीं करी JavaScript की, अभी के अभी कर लो जल्दी से। अ, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.